Candid Aman, कहानियों का स्मगलर जागरती आर्यमन को आईए सुनते हैं कहानी के इस भाग में लेकिन लेकिन उससे पहले मेरे दोस्तों, अगर आपको Love Arrest कहानी बहुत पसंद आती है आपको Love Arrest कहानी के एक-एक कैरेक्टर से बेंतहाँ प्यार है और आप हमें मोटिवेट करना चाहते हैं तो जल्दी से कहानी को मैं शुरू करूँ उससे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, कॉमेंट कर दीजिए और हाँ अपने दोस्तों के साथ इस कहानी को शेयर करना मत भूलना जागरती आरेमन के पास आई तो आरेमन ने अपने हाथ को आगे बढ़ाते हुए उसके हाथ को थाम कर उसे अपने नजदी खीच लिया, जिसने दोनों के बीच की दूरी को पल भर में खत्म कर दिया जागरती ने अपने दोनों हाथों को आरेमन के सीने पर टिका दिया जागरती ने आरेमन की निगाहों को बढ़ने की कोशिश की तो उसे उसकी निगाहों में शरारत नजर आई जागरती की एक टक अपनी तरफ देखती निगाहों को आरेमन ने उसके चेहरे के सामने चुटकी बजाते हुए तोड़ दिया जिसके बाद आरेमन ने जागरती के गाल को किस करते हुए आहिस्ता से उसके कान में कहा बाक यूर थेंक्स जागरती हम हमारी जिंदगी के नए सफर पर निकल रहे हैं आज और हां लास्ट टाइम की तरह मेरे बैक के साथ कोई शरारत नहीं होनी चाहिए वर्णर लास्ट टाइम तो नहीं लेकिन इस बार तुम्हें इस बात की अच्छी कासी सजा मिल सकती है इन शब्दों के बाद आरेमन ने जागरती के गाल को एक बार फिर से किस किया और उसे बाय कहा जिसके बाद आरेमन की इशारे पर वहां मौजूद सभी लोग उसकी और पलट चुके थे आरेमन के ड्राइवर ने फूर्ती से कार का डोर खुला और आरेमन के कार में बैठने के बाद उसकी कार वहां से आफिस के लिए रवाना हो चुकी थी आरेमन की कार के वहां से निकलते के साथ ही वीर की कार वहां आ चुकी थी अभी जागरती के कदम वहां से अंदर गए भी नहीं थे जब आरेवीर वहां पहुँच चुका था आरेवीर कार से बहार आया तो उसके चहरे पर ठकान और नींद साफ नजर आ रही थी जागरती ने सिवाए वीर से परीधी की कंडिशन के कुछ भी नहीं पूछा वीर तेज कदमों से वहां से अपने रूम की तरफ बढ़ चुका था वीर के चहरे पर अभी भी टेंशन थी जब तक परीधी ठीक होकर घर नहीं आ जाती तब तक के लिए उसके सेर पर खत्रा मंडरा रहा था ये बात वो अच्छे से जानता था आरेमन ने पहरा बहुत कड़ा किया हुआ था लेकिन बावजूद इसके वीर को तभी चैन था जब वो खुद परीधी के साथ था वीर ने अपने रूम में जाकर सबसे पहले शाड लिया जिसके बाद उसकी ठकान कुछ हद तक कम हुई इस बीच जागरती ने वीर के लिए बिक्फस्ट उसके रूम में ही भेज दिया था वीर ने आज लगबग 48 गंटे के बाद कुछ ढंक से काया था उस दिन से वीर परचाई की तरह परीधी के साथ था परीधी की मॉम की भी सर्चरी हो चुकी थी जो की सकसेस्फुल रही थी अब इंतजार था तो परीधी को ये खुश खबरी देने का इधर जागरती को जैसा आरेबन ने कहा था उसने अपनी और निवान की पैकिंग शुरू कर दी निवान के रेगुलर के खिलोने उसके फेवरेट कैंडीज उसकी मॉम की फोटो और उसके नन्ने नन्ने से कपड़े जागरती ने बड़ी ही जिम्मेदारी से पैक कर लिये थे अब बारी थी जागरती का अपने लगेज बैक को पैक करने का मंजु ने जब जागरती को इस तरह से लगेज बैक को पैक करते हुए देखा तो उसने जागरती से कहा लाइए मैडम मैं कर देती हूँ आपका लगेज बैक पैक जागरती ने मुस्कुराते हुए मन्जू को जवाब दिया नहीं मुझे ये सब काम करने की खुद आदत है ठैंक्स मन्जू ने सर जुगाते हुए ओके कहा जिसके बाद उसने जागरती से कहा ओके तो मैं बॉस का लगेज बैक पैक कर देती हूँ अभी मन्जू अपनी जगा से हीली भी नहीं थी कि तभी जागरती ने उसे रोकते हुए कहा वेट उनका लगेज बैक मैं खुद पैक करूँगी मुझे इतना टाइम हो गया है उनके साथ रहते हुए तो मुझे पता है कि उनकी क्या आदते है मंजू ने जागरती की बात पर मुस्कुराते हुए जी ज़रूर कहा और वहां से इजासत लेकर वो चली गई मंजू को पता था कि जागरती प्यार से आरेमन का ये चोटा सा काम करना चाहती है जागरती ने आरेमन के कपड़े उसके टेस्ट के हिसाब से निकाल कर बेट पर रख दिये जिसके बाद उसने एक-एक करते हुए उन्हें प्रॉपर तरीके से लगेज बैक में पैक करना शुरू किया जिसके साथ ही आरेमन की जरुरत के सबी समानों को अच्छे से आरेमन के लगेज बैक में पैक कर दिया जागरती ने ये सब बहुत मन लगा कर किया था उसकी तैयारिया पूरी थी जाने के लिए शाम में ही आरेमन चार्टेट प्लेन से निवान और जागरती के साथ वहां से फामाउस पर जाने वाला था जागरती को पहले ही काफी excitement थी निवान और आरेमन के साथ वहां जाने की साथी उसे खुद इस बात की कुछ हद तक घबराट भी थी कि आरेमन और उसके बीच की दूरियों को अब आरेमन जदा दिन कायम नहीं रखने दिने वाला जागरती की packing हो चुकी थी और शाम का समय भी हो चुका था जागरती हॉल में बैठी निवान की studies करवा रही थी कि जब आरेमन के कदमों की आवाज जागरती के कान में पड़ी जागरती के चेहरे पर खुशी थी आरेमन को वहां देखकर आरेमन दोनों के पास आया और अपने हाथ आपस में बांद कर दोनों को ही देख रहा था निवान ने जब अपने मामा को सामने खड़े देखा तो उसने excited होते हुए आरेमन की तरफ दौड लगा दे आरेमन ने भी जुकते हुए फौरण उसे अपनी गोद में उठा लिया आरेमन ने निवान से पूछा रेड़ी चैंपियन निवान ने मुस्कुराते हुए आरेमन को जवाब दिया मामा आम रेड़ी चलो मैं भी आपको रेड़ी कर देता हूँ आरेमन ने मुस्कुराते हुए निवान को कहा बेड़ा आप यहां बैठो आपकी मामी आपके मामा को रेड़ी करेंगी चले जागरती जागरती आरेमन की बाते सुनकर हैरानी से उसकी तरफ देख रही थी आरेमन ने जब अपने सवाल को दोराया तो जागरती ने खोई-खोई आवाज में उसे हां कहा और वहां से उठकर आरेमन के पीछे पीछे चल दी आरेमन ने निवान को वहीं खेलते हुए छोड़ दिया आरेमन जागरती के साथ अभी बस अपने रूम में पहुचा ही था कि जागरती ने उससे सवाल किया अब क्या मुझे आपको रेडी करना होगा आरेमन आप कोई बच्चे नहीं है जो मैं आपको रेडी करूँगी जा रही हूँ मैं लेकिन अपनी बात कहते ही जागरती वहां से मूव होती उससे पहले ही आरेमन ने जागरती को उस बंद दरवाजे के साथ गेड़ते हुए कहा जागरती तुम तब तक यहां से नहीं जा सकती जब तक मैं नहीं चाहूँगा ये बात हों अच्छे से जानती भी हो तो जद करना बंद करतो जागरती आरेमन जागरती को उसकी कलाई से थामते हुए अंदर रूम में ले आया जिसके बाद उसने जागरती को वहीं बेट पर बेठाया और अब उसके सामने ही उसने एक-एक करते हुए अपने कपड़े निकालने शुरू किये अभी आरेमन ने अपना कोट रिमूफ किया ही था कि जागरती नवसनेस में स्प्रिंग की तरह उचल कर खड़ी हो गई आरेमन ने अपने कदम जागरती की तरफ बढ़ाए और उसके कंदे से उसे होल्ड करते हुए आराम से बैठा दिया जिसके बाद उसने अपनी टाई को रिमूफ किया और जागरती से सवाल किया आई होब की तुमने अपनी पैकिंग कर ली होगी जागरती जागरती ने हामे जवाब दिया तो आरेमन ने जागरती से सवाल किया और मुझे उमीद है कि तुमने मेरे लगेज बैक के साथ कोई शरारत तो नहीं की होगी वड़ना इस बार जो मैं तुमें सजा दूंगा उसके बाद तुम कभी ये शरारत नहीं करोगी जागरती ने गुस्से में आरेमन को जवाब दिया आप कब अपनी ये सजा वाली जोन से बाहर आएंगे मैं भी देखती हूँ कैसे आप मुझे सजा देते हो आरेमन ने जब जागरती को यूँ इस तरह से नाराज होते हुए देखा तो उसने अपने कदम बेट पर बैठी जागरती की तरफ बढ़ा दिये आरेमन इस दौरान अपनी शोट के बटन्स को खोल रहा था जागरती के पास पहुँचते ही आरेमन की शोट का लास बटन भी खुल चुका था जिसके साथ ही आरेमन जागरती के ऊपर जुक चुका था आरेमन ने अपने दोनों हातों से जागरती को दोनों और से घेरते हुए उसके चेहरे के नसदीक जुकते हुए कहा मुझे सब अच्छे से पता है जागरती मंजू ने मुझे सब पता दिया है कि तुमने खुद अपने इनी हातों से मेरा लगेज बैक पैक किया है अपनी बात पूरी की ही होगी आरेमन ने जिसके फॉरण बाद ही उसने जागरती के दोनों हातों को थामते हुए अपने होंटों से चूलिया जागरती आरेमन के उस चामिंग लुक में उलजी हुई उसकी आखों में ही देख रही थी जब आरेमन के भारी और मदहोश करने वाली आवाज ने जागरती के कान में कुछ कहा अब सजा देने की बारी तुमारी है जागरती और मैं तुम्हारा गुनेगार हूँ I surrender myself to you जागरती जागरती को आरेमन की बातों से कुछ और ही फील हो रहा था जागरती ने अपने उपर जुके हुए आरेमन को उसके सीने से पुश करते हुए कहा अगर ऐसा है तो मुझसे मिलने वाली पनिश्मेंट के लिए रेडी हो जाईए मिस्टर आरेमन मलहुतरा क्योंकि आपके दिल में रहम हो सकता है लेकिन मैं, मैं बहुत बेरहम हूँ सोच लीजिए आरेमन बैट से सीधा खड़ा हुआ और उसने जागरती को जटके से अपनी और खींचते हुए कहा सोच लिया जागरती के दोनों हाथ इस वक्त आरेमन के सीने पर थे और जागरती की नज़रें आरेमन की नजरों में खोई हुई थी जागरती के कुछ भी बोलने से पहले आरेमन ने जागरती के होंटों को अपने होंटों से छूलिया जिसके बाद उसने जागरती से कहा मैं हमारे बीच की सभी तूरियों को खत्म करना चाहता हूं जागरती मैं तुम्हें अपना बनाना चाहता हूं and I can't wait for that moment जागरती आरेमन की इन इंटेंस बातों से शर्मा गई जिसके बाद आरेमन ने अब जागरती को ज़्यादा तग नहीं किया और नीचे हॉल में वेट करने के लिए कहा nervous जागरती तो आरेमन की बाहों से ऐसे चुट कर भागी जैसे किसी शेर के पंजे से उसका शिकार जागरती की सासे तो अब उसे उस रूम से बाहर आने के बाद ही वापस मिलने वाली थी जागरती ने उस रूम से बाहर आने के बाद गहरी सासे ली इधर आरेमन खुद इस ट्रिपर जाने की सोच कर ही excited था उससे जादा उसके दिल को ये बात खुश कर रही थी कि उसके लिए उसका लगेज बैग जागरती ने खुद पैक किया है उसकी जरुरतों को खयाल रखते हुए आरेमन जल्दी ही चेंज करके रेडी हो चुका था उसने अपने रूम से कदम बाहर रखा जिसके बाद उसके कदम वहां से वीर के रूम की तरफ बढ़ चुके थे वो जाने से पहले अपने भाई से मिलना चाहता था आरेमन ने वीर के रूम का डोर नौक किया तो वीर इस समय अपने लैप्टॉप पर भिजी था वीर ने अंदर आने के लिए कहा तो डोर पर उसका बड़ा भाई आरेमन खड़ा था वीर फॉरन अपनी जगा से उठा और आरेमन की तरफ बढ़ा आरेमन ने अपने भाई के लिए अपनी दोनों बाहें पहला दी वीर भी पल भर में ही अपने भाई के गले से लग चुका था जिसके बाद वो आरेमन से अलग हुआ अब आरेमन ने वीर से कहा मुझे गर्व है मेरे भाई पर जिसने इतने अच्छे से सिच्वेशन को हैंडल किया है मुझे पूरा भरोसा है कि जल्दी ही परीधी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी वीर ने सर जुकाए भारी स्वर में अपने भाई को जवाब दिया भाई उमीद तो मुझे भी है आरेमन ने वीर से आगे कहा परीधी को डिस्चार्ज करवाने के बाद तुझे उसे यहां लेकर आना है उसकी मौम के साथ उसकी जान पर खत्रा बरकरार है वो यहां तेरी नजरों के सामने रहेगी तो महफूज रहेगी वीर ने हामे सर हिलाया जिसके बाद आरेमन ने उसे निवान की फरमाईश के बारे में बताया निवान के कोई फरमाईश करने की बात सुनकर तो वीर भी बेहत खुश था जिसके बाद आरेमन वीर को अपना और परीदी का खयाल रखने के लिए बोल कर अब नीचे हॉल में आकर बैट चुका था जहां जागरती और निवान आरेमन का इंतजार कर रहे थे कैसी होगी आरेमन की रोमैंटिक साइड क्या जागरती सच में देने वाली है आरेमन को कोई सजा कैसा होगा उसका स्वीट रिविंज क्या इस बीच जागरती के सामने खुलेगा वो बंद दर्वाजा जानेंगे कहानी के आगे के सफर में